बैया स्क्रीन वाला देख रहे हैं आप हमारा प्रणाम सुई का रहे हैं हमारा नाम रौनक है और एक दिसंबर को यानी एक दिसंबर की तारीख को इंडिन तिनेमा डे घोशित कर देना चाहिए सुबे हमने अनिमल देखी उसी दिन सैंबादूर भी रिलीज हो गई हमने सोचा चलो कोई नहीं एक दिन में दो फिल्में रिलीज होती रहती हैं कही बार लेकिन फिर इसी साल आने वाली दो और बड़ी फिल्मों ने अपना अपना शक्ती प्रदर्शन किया तो पहर में भहिया ने डंकी का ड्रॉप 3 रिलीज किया जो कि सोनु निगम का एक ठो गाना है और फिर प्रभास अन्ना ने डिसाइड किया कि माई पीछे क्यों रहूं एक दिसंबर की रात को सालार के पांच ट्रेलर रिलीज किये गया मत बल ट्रेलर एक ही था पांच अलग अलग भास किया होता है नक जब बैक टू बैक इतनी सारी चीज एक साथ रिलीज होती है तो आप एक दूसरे से कंपेर करने लगते हो अब सैम बहादूर तो अभी हमने देखी नहीं है एनिमल देखकर आये थे उस फिल्म में मुझे बहुत हिला डाला रंबीर कपूर की परफॉरमेंस इतनी जबरदस्त रही क्या बोले पूरा सिनेमा वाचिंग एक्सपिरिंस शांदार रहा और उसके बाद शायद कुछ पसंदाना मुश्किल है इसलिए मैंने सैम बहादूर सेम डे देखने की कोशिश नहीं करी लेकिन सालार का ट्रेलर देखने कहीं जाना नहीं ता फोन प उन डखायतों ने खांसार के जंगलों में अपना किला बनाया था और वहां से राज करते थे अब एक और किसी प्रांत की कहानी है जहां दो दोस्त एक दूसरे के लिए कुछ भी करने को तयार है एक दम जैवीरू टाइप फरिंसिप इन में से एक दोस्त है देवा यानी प जाते हैं कि वो अपनी मौत से पहले अपने बेटे वरध राजमनार को सरदार बनते देखना चाहिती है लेकिन सरदार बनने का एम्बिशन वो नारंग और गुरंग के अंदर वर्धा के खिलाफ बगावत हो जाती नारंग रशेट आर्मी लेकर आता है गुरंग सर्वियन आर्मी को, ऐसे में वर्धा के लिए, उनकी आर्मी काउन बनेगा, लेकिन प्रभास अन्ना क्या के कोई बोल सकता है क्या, वर्धा अपने दोस्त देवा के पास जाता है, जो की वन मैन आर्मी है, और मेरे ख्याल से फिल्म इसी बारे में होगी, कि किस तरह देवा वर्धा को स इनकी सांस आई है, क्योंकि डंकी सेफ है, ट्रेलर जो फिल्म की कहानी बता रहा है, उनके हिसाब से कहानी स्ट्रेट पॉवर्ड है, और समझने में सिंपल होगी, यानि ब्लॉक्बस्टर होनी की संभावना है, लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आती, कि आपका सबसे बड़ा सेलिंग पॉइंट प्रभास है, और उनको ट्रेलर में इतना कम स्क्रीन टाइम काई को मिला, फिल्म के प्रोडीसर जिन्होंने केजिएफ भी बनाई थी, और ट्रेलर देखकर आपको ऐसा लगेगा, कि केजिएफ का ही चैप्टर त्री बनाया गया, नहीं, कहीं, क सालार के ट्रेलर पर क्या रियक्शन है, हमें कॉमेंट करके जरूर बताना, वैसे हम तो प्रभास अनना के फैन हो, और उनके लिए तो भाईया, पिच्चर कम से कम दो बार जरूर जाएंगे, लेकिन आप इस ट्रेलर के बारे में क्या सोचते हैं, वो अगर हमको बताना चा साम बहादूर का मूवी रिवीव दो पैर को इसी चैनल पर आएगा, फिलाल हम जाएंगे, थैंक्यू फो ओचिंग, सी यू आफ्टरनून में, जय हिंद।